हेलो स्टूडेंट्स, तो जैसा कि आप सभी लोगों का जो SSC phase 11 का एग्ज़ाम है वो आज यानी कि 27 जून से यहाँ पर शुरू हुआ था। ये थर्ड शिफ्ट का एग्ज़ाम समाप्त हो गया और थर्ड शिफ्ट की यहाँ पर बात कर लेंगे आपका। तो थर्ड शिफ्ट काफ़ी लेट हो गई है, क्वेश्चन तो आ गए थे लेकिन कुछ इशू हो जाने की वजह से यहाँ पर लेट हो गया। तो थर्ड शिफ्ट में जो भी ऑलमोस्ट क्वेश्चन पूछे गए थे सभी को यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। बस क्या करना है कि आपको लास्ट तक वीडियो के बने रहना है, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करना है क्योंकि यहाँ पर हर एग्जाम से रिलेटेड एनालिसिस मिलता रहता है। पहला जैसे क्वेश्चन यहाँ पर दिया हुआ है कि जो मून वॉक पुस्तक है उसके लेखक कौन है। तो अगर मून वॉक की बात कर ली जाए कि मून वॉक किसकी आत्मकथा का नाम है, कई बार एसएससी एग्जाम में पहले भी पूछा जा चुका है। ए, माइकल जैक्सन इसका राइट आंसर हो जाएगा, जिनकी आत्मकथा का नाम मून वॉक है। एसएससी एग्जाम का रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार आपका फेमस क्वेश्चन है, कई बार आया है। 1988 में आपके आया हुआ था यह मून अमेरिकी रिकॉर्डिंग जो कलाकार थे माइकल जैक्सन के द्वारा लिखी गई आत्मकथा थी। और यह पुस्तक जो थी पहली बार जैक्सन के 1987 के बैड एल्बम के रिलीज़ होने के 5 महीने बाद 1 फरवरी 1988 को डब डबलडे द्वारा प्रकाशित की गई थी और इसका नाम जैक्सन के signature dance move the moon walk के नाम पर रखा गया था। यानी कि इनका जो डांस मूव था वो मून वॉक था, इसलिए उन्हें उसी के नाम पर इनकी आत्मकथा का नाम मून वॉक रख दिया गया था। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले एक आप लोगों से डिस्कस करेंगे। यहाँ पर एक जो हम लोग एक नई पहल की शुरुआत करने जा रहे हैं जो, जो अमन सर के द्वारा शुरू की गई अमन सर की एक पहल है जो कि आप शायद सभी लोगों ने नाम सुन रखा होगा उनका, Aman Prayas GK GS से जिनका चैनल है। तो हम लोगों के द्वारा एक पहल शुरू की गई है यहाँ पर कि जो सीजीएल और सीएचएसएल के स्टूडेंट्स हैं आपके, उन लोगों के लिए आपको मंडे टू सैटरडे यानी कि सोमवार से शनिवार तक आपको 50 क्वेश्चन की टेलीग्राम पे क्विज करवाई जाएगी, जिस क्विज का जो प्राइस है आपका 49 रुपीज़ रखा गया है। समझ सकते हैं कि आपको इसमें आपका सीएचएसएल का एग्ज़ाम अगस्त में होना है, आपको 60 दिनों तक ये क्विज़ मिलने वाली है, यानी एक दिन की क्विज़ की बात करें तो आपका एक रुपये से भी कम एक दिन का पड़ने वाला है। और इसमें आपको 25 जीके के 25 जीएस के क्वेश्चन आपको मिलने वाले हैं। तो आपको इससे जुड़ जाना है क्विज़ से, क्योंकि इसमें जो है आपको काफ़ी बेनिफिट इसके अंतर्गत आपको मिलने वाले हैं। जैसे बात कर लें कि आपको 50 क्वेश्चन जीके जीएस जो कि पूर्णतः आपके टीसीएस पैटर्न पर आधारित होंगे यहाँ पर। और बात कर लेंगे सारे जो डिटेल के लिए आपको ये नंबर दिया हुआ है यहाँ पर व्हाट्सएप, इस व्हाट्सएप नंबर पर आप जैसे कांटेक्ट करेंगे तो आपको सारी अपडेट जो आप नहीं समझ पा रहे हैं यहाँ पर मिल जाएंगी। लिमिटेड सीट्स रखी गई हैं ताकि सभी के ऊपर अच्छे से ध्यान रखा जाए और फीस आपकी 49 रखी गई है। तो आप लोग जिनका सीजीएल और सीएचएसएल का एग्जाम है एक बार ज़रूर ट्राई करें। आगे आ जाएंगे अपने क्वेश्चन में। नेक्स्ट यहाँ पर एक जो क्वेश्चन पूछा गया था, क्वेश्चन ये पूछ लिया गया था कि जो भारत है, भारत ने आईसीसी जो आपका क्रिकेट वर्ल्ड कप हुआ था भारत के अंदर, वो किस वर्ष जीता हुआ था। तो यहाँ पर वर्ष पूछा गया था, भारतीय आईसीसी क्रिकेट का विश्व कप जो हुआ था किस वर्ष जीता गया था। तो एक तो आपका जो था वो 1983 में जीता गया था, यानी उन्नीस सौ तिरासी में। इस समय अगर कप्तान की बात कर लें तो कपिल देव इसके कप्तान रहे हुए थे 19 आपके 83 में, यानी उन्नीस सौ तिरासी में, जिन पर अभी मूवी भी बनी हुई है 83 के नाम से। और कपिल देव की आत्मकथा का नाम स्ट्रेट फ्रॉम हार्ट है। लेकिन ये ऑप्शन में आपको नहीं दिया था। ऑप्शन आपके कुछ ऐसे थे कि 2011 था, 2015 16 था आपका, 2000 आपका 11 था, फिर 15 था, 19 था और आपका कुछ पहले का दिया हुआ था। ऑलमोस्ट जितने भी ऑप्शन थे आपके 2000 के बाद के दिए हुए थे। तो अगर इसकी बात कर लें तो आपका 2011 वहाँ पर राइट आंसर था, यानी कि 12 साल लगभग पहले 2 अप्रैल 2011 को रचा गया था। और जब भारतीय टीम ने मुंबई में श्रीलंका को हरा करके दूसरी बार वर्ल्ड कप का खिताब जीता हुआ था। भारत ने कुल दो बार जीता, पहला 1983 में जीता हुआ था कपिल देव की कप्तानी में, और दूसरा यहाँ पर जीता हुआ था श्रीलंका के साथ में फाइनल मैच हुआ था, तो दूसरी बार वर्ल्ड कप का खिताब जीता हुआ था। और ये सचिन तेंदुलकर का भी आखिरी वर्ल्ड कप रहा हुआ था। तो ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया था 2011 इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो हिंदू कैलेंडर के अनुसार होली कब मनाई जाती है। यहाँ पर हिंदू कैलेंडर की बात की गई है। वैसे तो आपकी मार्च के महीने में हो जाती, लेकिन आपके हिंदी हिंदी महीने यानी हिंदी कैलेंडर की बात की गई थी। तो जो आपका रंगों का त्यौहार यानी होली है, यानी कि होली जो है हर साल फाल्गुन महीने में मनाया जाता है, यानी फाल्गुन के महीने में आपका फाल्गुन इसका राइट आंसर हो जाएगा जब होली का आयोजन हिंदी महीने का आमतौर किया जाता है, जो कि आमतौर पर फरवरी के अंत में या मार्च की शुरुआत में पड़ता है। यानी फाल्गुन जो होता है आपका फरवरी के अंत या मार्च आपके मार्च की शुरुआत में पड़ता है, जब आपका होली का समय होता है। तो फाल्गुन आपको ऑप्शन में दिया होगा, जो कि राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट था कि दिसंबर 2022 में इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का अध्यक्ष कौन बनाया गया। तो यहाँ पर आपके इंटरनेशनल आपका ओलंपिक काउंसिल नहीं, यहाँ पर आपके आईओसी यानी कि इंडियन आपके जो ओलंपिक एसोसिएशन था उसकी बात की गई थी कि अध्यक्ष कौन बना हुआ है। तो यहाँ पर पीटी उषा इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ओलंपिक एसोसिएशन के अध्यक्ष बनी इंडियन की। धनखड़ जो कि यहाँ के हमारे आपके उपराष्ट्रपति रहे हुए हैं, राज्यसभा का उपसभापति भी होता है, इन्होंने इनको बधाई दी हुई थी कि संघ की अध्यक्ष बनने वाली ये पहली महिला रही, यानी पहली महिला है जो कि ओलंपिक एसोसिएशन अध्यक्ष की अध्यक्ष बनी हुई है और ओलंपियन बनने पर इन्होंने इनको बधाई दी गई है। तो यहाँ पर पीटी उषा राइट आंसर हो जाएगा, जिन्हें आपका गोल्डन गर्ल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इनकी आत्मकथा का नाम गोल्डन गर्ल है। और ये बात करें तो ये उड़न परी के नाम से भी आपकी जानी जाती है, यानी कि भारतीय धावक रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि केंद्र शासित जो प्रदेश है दिल्ली किस अनुच्छेद में आता है। तो अगर केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली की बात कर लें कि किस अनुच्छेद के अंतर्गत आता है, तो संविधान का जो भाग आठ है, भाग आठ में अनुच्छेद आपके दो सौ उनतालीस से लेकर के दो सौ इकतालीस दिए हुए, यानी भारतीय संविधान का जो भाग आठ है उसमें अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से लेकर के दो सौ इकतालीस तक आपका केंद्र शासित प्रदेशों से संबंधित होता है। जिसमें की बात कर ले तो भारत में केंद्र शासित प्रदेशों के राष्ट्रपति के द्वारा उनके द्वारा नियुक्त प्रशासक के माध्यम से प्रशासित किया जाता है। तो ये क्वेश्चन यहाँ पर पूछा गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन एक आपका देखिए रिपीटेड था, मॉर्निंग शिफ्ट में भी आपका आया हुआ था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की पुरुष साक्षरता दर कितनी थी। तो अगर पुरुष साक्षरता दर की बात कर लें तो जो 2011 की आपकी जनगणना थी वो पुरुष साक्षरता दर में आपकी बात कर लें तो इसमें कुछ वृद्धि हुई थी। जो देश की अगर आपकी कुल साक्षरता की बात की जाए कि भारत की ओवरऑल साक्षरता दर कितनी रही हुई थी तो यह चौहत्तर दशमलव जीरो चार फीसदी रही हुई थी ओवरऑल। बाकी अगर केवल पुरुष की पूछी गई थी तो वो बयासी दशमलव एक चार प्रतिशत हो जाएगी और महिलाओं की बात कर लें तो पैंसठ दशमलव चार छः प्रतिशत यहाँ पर हो जाएगी। नेक्स्ट आगे क्वेश्चन देखेंगे कि 2022 में ध्यानचंद पुरस्कार किसे दिया गया। तो 2022 में अगर ध्यानचंद पुरस्कार की बात कर लें तो टेबल टेनिस के जो खिलाड़ी शरत कमल रहे हुए हैं उनको 2022 का इस वर्ष का ध्यानचंद मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जो, जो कि पहले राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार के नाम से जाना जाता था। तो शरत कमल यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जिनको 2022 का मेजर ध्यानचंद पुरस्कार दिया गया, यानी शरत कमल इसका राइट आंसर था। टेनिस के खिलाड़ी, आपको इतना भी याद रखना है। नेक्स्ट देख लेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन यहाँ पर आपका डांस वगैरह से आया हुआ था कि जो राधा रेड्डी हैं और राधा रेड्डी हैं वो किस नृत्य से संबंधित हैं। तो चाहे राधा रेड्डी हों या फिर राजा रेड्डी हों, जिनके लास्ट में आपका रेड्डी आता है, ये सभी लोग कुचिपुड़ी नृत्य से संबंधित होते हैं, यानी कुचिपुड़ी इसका राइट आंसर हो जाएगा जिससे कि इनका संबंध था। और बाकी अगर बात कर लेंगे तो कुचिपुड़ी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बाकी कुचिपुड़ी भारत के आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक है, इसकी नृत्य की एक पारंपरिक शैली है। और यह बात कर लें तो दरअसल आंध्र प्रदेश का एक जिला है आपका कृष्णा जिला नाम है, और जिसका वहाँ पर एक गांव है कृष्णा जिले के अंतर्गत आता है कुचिपुड़ी, उसी गांव के नाम पर इसका गांव पड़ा हुआ है। कई बार पूछा गया है कि कुचिपुड़ी गांव किस जिले के अंतर्गत आता है, तो कृष्णा जिला राइट आंसर हो जाएगा। और भारत के कुल आठ शास्त्रीय नृत्यों में से एक नृत्य कुचिपुड़ी भी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका एक ये पूछा गया था कि देखिए गेटवे ऑफ इंडिया किस वास्तुकार ने बनाया हुआ था। तो गेटवे ऑफ इंडिया की अगर बात कर लें कि किस वास्तुकार ने बनाया हुआ था तो जॉर्ज विटेट यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जो कि गेटवे ऑफ इंडिया के वास्तुकार रहे हुए थे। बाकी अगर बात करें तो गेटवे ऑफ इंडिया का निर्माण 1911 में तब शुरू किया गया था जब इंग्लैंड के राजा जॉर्ज पंचम और उनकी पत्नी रानी मैरी भारत भ्रमण पर आए थे और मुंबई बंदरगाह पर स्मृति पत्र के रूप में इसका निर्माण वास्तुकार जॉर्ज विटेट के द्वारा किया गया था, यानी जॉर्ज विटेट इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि गेटवे ऑफ इंडिया के वास्तुकार रहे हुए थे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन था कि कैसर ए हिंद की उपाधि किसने त्याग दी थी। अगर कैसर ए हिंद की उपाधि की बात कर लें कि किस किसने त्यागी हुई थी तो महात्मा गांधी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि महात्मा गांधी ने कैसर ए हिंद की उपाधि को त्याग दिया था, जिससे कि अंग्रेजों में बोर युद्ध के दौरान उनकी सेवा के लिए उन्हें प्रदान किया गया था। तो ये गांधी जी को दी गई थी कैसर ए हिंद की उपाधि, जो कि इन्होंने अंग्रेजों को लौटा दिया था। तो यहाँ पर महात्मा गांधी आपका राइट आंसर हो जाएगा, जिन्होंने कैसर हिंद की उपाधि लौटाई हुई थी। नेक्स्ट आगे बढ़ेंगे और क्वेश्चन को हम लोग देखेंगे। नेक्स्ट एक क्वेश्चन ये पूछा गया था कि जो बहमनी था, यानी बहमनी साम्राज्य का संस्थापक कौन था। तो बहमनी साम्राज्य की बात करें तो बहमनी सल्तनत जो पूरा था वो आपका तेरह सौ सैंतालीस से लेकर के पंद्रह सौ अठारह तक चला था। दक्कन का एक इस्लामी राजा था और इसकी स्थापना जो है आपकी तेरह सौ सैंतालीस में एक तुर्क अफगान सूबेदार अलाउद्दीन बहमन शाह ने की हुई थी। यानी अलाउद्दीन बहमन शाह के द्वारा बहमनी साम्राज्य का आपका स्थापना की जाती है तेरह सौ सैंतालीस में। तो ये आपको याद रखना है, तेरह सौ सैंतालीस में इसकी स्थापना अलाउद्दीन बहमन ने की हुई थी। नेक्स्ट है क्वेश्चन कुछ विधानसभा क्षेत्र से रिलेटेड आपका जैसे पूछा गया था। क्वेश्चन ये था कि विधानसभा क्षेत्र जो है एनसीआर के जो विधानसभा क्षेत्र आपके किस अनुच्छेद के अंतर्गत होंगे, तो आपका उनहत्तरवां एक संविधान संशोधन होता है जिसके तहत अगर बात कर लें तो उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ था, जिसके तहत दिल्ली को एक विशेष दर्जा प्रदान किया गया था और जिसी के तहत एनसीआर को विधानसभा क्षेत्र भी घोषित किया गया था और इसे राष्ट्रीय राजधानी घोषित किया गया था। इस राज्य के लिए अगर बात कर लें तो इस राज्य में एक विधानसभा और एक मंत्रिपरिषद बनाई गई और इस अधिनियम के तहत अगर बात करें तो आदित्यनाथ झा जो थे दिल्ली के पहले उपराज्यपाल बने थे। तो कई बार आपसे ये पूछ लिया जाता है कि दिल्ली के जो पहले उपराज्यपाल बने हुए थे वो कौन थे, तो यहाँ पर आदित्य झा आपका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये था ओवरऑल, इतना ही मिल पाए, इसमें थोड़ा लेट दे पाए आप लोगों के लिए, सॉरी चाहेंगे। पहली बार हो पाता है, कभी-कभी कोई इशू हो जाता है, आज काफ़ी लेट है, मैं तो बोलूँगा बहुत ज़्यादा ही लेट है। बस आप लोगों को सपोर्ट कर देना है, थोड़ा वीडियो को लाइक कर देना है, शेयर कर देना है, सब्सक्राइब।